Hello everyone, welcome to GATE-NET-CS classes. So today we are here with some other important questions जो कि अभी जून 2023 में हमसे पूछे गए थे, तो उनके लिए डिटेल्ड सॉल्यूशन है। So these are the questions from your June 2023। ठीक है, तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो जो रीजनिंग का क्वेश्चन हमसे पूछा गया था वो था कि इन सर्टन कोडिंग स्कीम, तो उन्होंने कहा था कि ये आपको दिया हुआ है women and it is coded as 65, right. तो चिल्ड्रन जो है इसका आप कोडेड फॉर्म बताइए क्या होगा करके, ठीक है, कोडेड फॉर्म। तो आप लोग देखेंगे जब भी हमारे पास अल्फ़ाबेट्स की सीरीज होती है ना, हमेशा हम लोग वही की चेक करते हैं कि जो A B C D E F G H जो हम लोग इस तरह से लिखते हैं, इसकी हमेशा नंबरिंग करते हैं, 1 2 3 4 5 6 एंड सो ऑन, इस तरह से हम लोग नंबरिंग करते हैं, राइट। तो उस तरह से एक बार नंबरिंग परफॉर्म करके देख लेते हैं कि वुमेन का 65 आ रहा है या नहीं आ रहा है, ठीक है। चलिए यहाँ पे चेक करते हैं हम लोग। आ, ये मैंने सारी अल्फ़ाबेट की इमेज यहाँ पे ले ली है, ठीक है। तो आप लोग चेक करके देखिए क्या उन्होंने ऐसे किया है वुमेन के लिए, ठीक है। तो W के लिए सबसे पहले चेक करेंगे, the number is your 23, तो मैंने यहाँ पे 23 लिख लिया। O के लिए इन्होंने लिया हुआ है 15, देन अगेन फर्दर E के लिए लिया हुआ है इन्होंने 5, N के लिए जो वैल्यू ली है वो ली है इन्होंने, सॉरी यहाँ पे M रह गया हमारा, तो सबसे पहले M लेंगे यहाँ पे, राइट। तो M के लिए वैल्यू है 13, 13 के बाद E के लिए हम लोग जानते हैं इट इज़ योर 5, एंड N के लिए जो वैल्यू है वो 14 है। तो सबसे पहले हम लोग क्या करके देखेंगे, इसे ऐड करके देखेंगे कि इसका जो आंसर है वो क्या आ रहा है, क्या वो 65 आ रहा है या नहीं आ रहा है, ठीक है। सो जो इसका आंसर बन रहा है वो बन रहा है हमारे पास, ये बन रहा है हमारे पास 70, ठीक है, 70। तो उन्होंने क्या बोला था, इसका इसका बोला था उन्होंने 65 बनना चाहिए, राइट ना। तो हम लोग इसे समझ जाएंगे कि उन्होंने ये वाला सीक्वेंस जो है वो फॉलो नहीं किया है, तो हम लोग कुछ और स्ट्रैटेजी अप्लाई करते हैं। हम लोग रिवर्स ले लेते हैं, लेट से हम रिवर्स ले लेते हैं इस तरह से, ठीक है। ये 4 हो गया, देन 5 6 7 8 9 10 11 12 13। तो जब हम लोग एक बार सीक्वेंस में लिख लेंगे तो उसके बाद हमें इजी हो जाएगा क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए। तो आप लोगों ने एग्जाम में ऐसे करके देखना है, या तो उन्होंने सीक्वेंस, अ, स्टार्टिंग से फॉलो किया होगा या फिर रिवर्स में फॉलो किया होने का भी चांस रहता है, ठीक है। तो हम लोग इस क्वेश्चन में चेक कर लेते हैं क्या वुमेन के लिए इन्होंने रिवर्स फॉलो किया है। तो वुमेन के लिए देखिए इन्होंने क्या वैल्यू है हमारे पास, 4, ठीक है। देन ओ के लिए हमारे पास, अ, वैल्यू है 12, ठीक है। यहाँ पे ओ के लिए रिवर्स वैल्यू क्या है 12। देन एम के लिए आप चेक करेंगे इट इज योर 14, देन ई के लिए है 22, देन एन के लिए जो वैल्यू है डेट इज योर 30। तो अब हम लोग इसका जो है वो ऐड परफॉर्म करके देख लेंगे कि क्या आंसर सही है।
तो देखिए जब हम लोग ऐड करके देख रहे हैं ना, तो इसका आंसर हमारे पास आ रहा है 65, ठीक है, 65। तो हमें ये जजमेंट हो गई कि उन्होंने कौन सा ऑर्डर फॉलो किया हुआ है, रिवर्स ऑर्डर फॉलो किया हुआ है, राइट। तो अब हम लोग क्या करेंगे, हम लोग चिल्ड्रन का भी निकाल लेंगे। एक बार स्पेलिंग चेक कर लेते हैं। तो चिल्ड्रन के स्पेलिंग उन्होंने क्या लिए हैं, बिल्कुल सही लिए हुए हैं चिल्ड्रन के स्पेलिंग, ठीक है। तो मैं यहाँ पे एक बार नोट डाउन कर लेती हूँ, चिल्ड्रन मैंने यहाँ पे लिख लिया। तो देखिए अब इसका देख लेंगे हम लोग वैल्यू क्या क्या है रिवर्स में। इसका है हमारे पास 24 प्लस जो एच की वैल्यू है that is your 19, आई की वैल्यू है हमारे पास, आई है 18, देन एल की वैल्यू है 15, डी की चेक करिए it is your 23, then R की वैल्यू है 9, ई 23 प्लस एन की जो रिवर्स वैल्यू है that is your 13। तो हम लोग इस सबको एक बार ऐड करके देख लेंगे कि हमारे पास क्या आंसर आ रहा है। सो द आंसर इज, जो कि हमारा करेक्ट आंसर है वो है 144, ठीक है। तो इन्होंने क्या कौन सा ऑर्डर फॉलो किया हुआ है, बहुत ही इजी था क्वेश्चन, हालाँकि समझाने में टाइम लग गया। जब आप लोग खुद से सॉल्व करेंगे it will be very easy to be solve, right. So the correct answer for this question is 143। समझ आ गया? आप लोग पहले स्टार्टिंग से करके देखेंगे, नहीं हो रहा है तो रिवर्स ऑर्डर फॉलो करके देख लेंगे, ठीक है, या फिर ऐड सब्ट्रैक्ट वाला होता है वो हम लोग फर्दर डिस्कस करेंगे। सो नेक्स्ट जो logicalreasoning का इन्होंने क्वेश्चन पूछा था वो क्या था, स्टेटमेंट दी गई थी 1 एंड 2। तो पहली जो स्टेटमेंट थी उन्होंने बोला कि एक वैलिड, वैलिड डिडक्टिव आर्गुमेंट वो होता है जिसमें सारे के सारे प्रमाइसेस, ट्रू प्रमाइसेस जो होते हैं वो साउंड होते हैं। क्या ये स्टेटमेंट ट्रू है? एंड नेक्स्ट इन्होंने बोला है कि एक स्ट्रॉन्ग, अब स्ट्रॉन्ग की बात हो रही है, इंडक्टिव आर्गुमेंट वो होता है जिसमें सारे के सारे प्रीमाइसेस जो हैं वो कोजेंट होते हैं, कोजेंट होते हैं। तो सबसे पहले इसकी हमें एक्सप्लेनेशन देखनी पड़ेगी, ठीक है। डिडक्टिव के अंदर उन्होंने पूछा है वैलिड के बारे में, इंडक्टिव के अंदर उन्होंने पूछा है स्ट्रॉन्ग के बारे में। तो आप लोगों ने ये जो टर्मिनोलॉजी है दोनों वो क्लियर कर लेनी है, ठीक है। डिडक्टिव होता है जब हम लोग जनरल स्टेटमेंट से किसी स्पेसिफिक टर्म की तरफ जाते हैं, राइट ना, जब हम लोग किसी जनरल स्टेटमेंट से किसी पर्टिकुलर स्टेटमेंट की तरफ जाते हैं। एंड इंडक्टिव क्या होता है, जब किसी पर्टिकुलर स्टेटमेंट से you move to the general statement, that is your inductive, right. अब इंडक्-, अ, डिडक्टिव में क्या है, उन्होंने वैलिड के बारे में पूछा है। तो वैलिड और इनवैलिड दो टाइप हो सकती हैं। वैलिड के अंदर भी आप लोगों के पास साउंड एंड अनसाउंड है। साउंड के अंदर चेक करेंगे, साउंड हम तब बोलते हैं आर्गुमेंट को, ठीक है, एक पहली बात तो ये वैलिड होना चाहिए, यस वैलिड के अंदर कैटेगरी होनी चाहिए और जितने भी इसकी ट्रू प्रीमाइसेस होंगी सारी की सारी क्या होनी चाहिए, it must have the true premises and true conclusion भी होना चाहिए। तो वो होगा हमारे पास साउंड डिडक्टिव आर्गुमेंट जो कि वैलिड होगा, ठीक है ना। ट्रू ही प्रीमाइसेस होनी चाहिए एंड ट्रू ही हमारे पास कंक्लूजन भी होना चाहिए, प्रीमाइसेस एंड कंक्लूजन दोनों ही ट्रू होने चाहिए। अगर आप अनसाउंड की बात कर रहे हैं तो यहाँ पे इनवैलिड होगा और ये ऑपोजिट होगा। एंड आगे आते हैं हम लोग इंडक्टिव के अंदर स्ट्रॉन्ग। अब स्ट्रॉन्ग जो होती है स्टेटमेंट या तो स्ट्रॉन्ग होगी या वीक होगी। स्ट्रॉन्ग के अंदर कोजेंट हम, कोजेंट हम लोग तब बोलेंगे जब पहली बात ये स्ट्रॉन्ग के अंदर होनी चाहिए, ठीक है, दूसरी बात इसमें ट्रू प्रीमाइसेस होने चाहिए एंड ट्रू कंक्लूजन होना चाहिए। सिमिलर यही बात यहाँ बोली गई है एंड ये इसका ऑपोजिट होगा, राइट। तो डिडक्टिव के अंदर जो हम लोग स्टेटमेंट यूज करते हैं आपने लर्न करना है, इसके अंदर आ जाता है आपके पास वैलिड एंड इनवैलिड की फॉर्म में हम लोग डिस्कस करते हैं। अब वैलिड भी आपके पास क्या हो सकता है, साउंड एंड अनसाउंड जो है वो हो सकता है। अगर इंडक्टिव की बात करते हैं तो इंडक्टिव में क्या होता है हमारे पास, you will see कि इंडक्टिव के अंदर हमारे पास होता है स्ट्रॉन्ग एंड वीक आर्गुमेंट, और स्ट्रॉन्ग के अंदर भी हमारे पास फर्दर दो कैटेगरीज आ जाती हैं, ठीक है। कौन सी कैटेगरीज आ जाती हैं हमारे पास, एक आ जाता है हमारे पास कोजेंट जो कि क्वेश्चन में पूछा है, एक आ जाता है अनकोजेंट। एंड डेफिनेशन सेम वही है, ट्रू प्रीमाइसेस होने चाहिए, ट्रू ही कंक्लूजन होना चाहिए और ये स्ट्रॉन्ग के अंदर कैटेगरी होनी चाहिए, ठीक है। क्या होना चाहिए, ये आर्गुमेंट स्ट्रॉन्ग होना चाहिए और वीक उसके ऑपोजिट होगा। तो हम लोग क्वेश्चन चेक कर लेते हैं। इन्होंने बोला था वैलिड जो है डिडक्टिव आर्गुमेंट जिसमें सारे ट्रू प्रीमाइसेस होंगे वो साउंड होगा। तो आप लोगों ने अभी समझा है ये चीज, ठीक है। ये देखिए ये सारी स्टेटमेंट्स, तो yes this statement is true, ठीक है। और नेक्स्ट इन्होंने इंडक्टिव के बारे में पूछा है, स्ट्रॉन्ग इंडक्टिव आर्गुमेंट वो होगा जब ट्रू प्रीमाइसेस होंगे, बिल्कुल सही है, और ये कोजेंट कहलाएँगे। Yes, both the statement, statement 1 and statement true 2 are correct statements, right. So ये हमारा सेवन्थ क्वेश्चन था। तो नेक्स्ट एक और क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। उन्होंने ग्रुप ऑफ आइटम्स दी थी, कहते हैं in order of increasing intention जो है you have to arrange, right. They have given A, B, C and D, tiger, mammal, feline and animal. First of all we must know that what is feline. Feline यहाँ पे जो है वो कैटेगरी दी गई है कैट के लिए, ठीक है, कैट के लिए। तो इंटेंशन जो एक्टिव रहते हैं उस ऑर्डर में हमें जो है वो अरेंज करना है, ठीक है। तो हम लोगों को ये देख करके पता लग रहा होगा सबसे एक्टिव क्या होता है हमारे पास, टाइगर होता है, right. The most active animal that is, जिसकी बहुत ज्यादा स्पीड होती है, that is your tiger. तो सबसे ज्यादा अगर इंक्रीजिंग स्पीड में लगा रहे हैं सबसे ज्यादा होगी टाइगर की। Then उसके बाद क्या होगा, कैट, क्योंकि कैट भी एक कैटेगरी टाइगर की ही फर्दर जो हम लोग मान लेते हैं कि उससे ही वो बना है, राइट ना, वो उसी कैटेगरी में आ जाते हैं। नेक्स्ट हमारे पास है मैमल।
Mammals. तो सबसे फर्स्ट कैटेगरी ली है इन्होंने एनिमल्स की, क्योंकि एनिमल्स के अंदर कुछ भी हो सकते हैं, right. So this is the increasing order of your increasing intention order, ठीक है, according to the given options. तो इसका आंसर हमारे पास है option number 3, right. So feline हमें लर्न करना है कि जो फेलाइन है ये वोकैबुलरी वर्ड है for you cat, right. Next question है हमारे पास नाइन्थ क्वेश्चन। उन्होंने बोला है कि एक बाइनरी नंबर जो होता है, uh, if it is having the 1 at the end, it means that is always a odd decimal number. Yes, this statement is very true. We must remember this thing कि जब भी लास्ट में, if the last digit is your 1, that will be your odd decimal number. You can convert this number also. ठीक है, तो हमारे पास कोड होता है एक, we are having one code to convert the binary to decimal, right? So you can put over here that code 32, जिसके आगे 1 है वो ऐड कर लो, लाइक 32, 16 के आगे भी 1 है ये ऐड कर लेंगे, ये 0 0 वाले नहीं ऐड करेंगे। So it is again 2 and 3, 2 and 1, ठीक है। तो हम लोग सारा ये ऐड कर लेंगे। What will be the answer? So the answer is your 51, right ना। So you can see this is an odd number, right? तो यहाँ पे वेरीफाई हो गया। So this statement is your true statement. Next statement is HTML is a set of rules that must be obeyed when transferring the files across the internet. So this definition is incorrect. जो HTML होता है वो ट्रांसफरिंग के लिए यूज नहीं होता। ट्रांसफरिंग के लिए तो हमारे पास we are having other protocols, right? File transfer protocol. So इस तरह के हमारे पास प्रोटोकॉल हैं जो कि ट्रांसफर करने के लिए यूज होते हैं। तो HTML जो है वो इसलिए नहीं है, वो तो वेब पेज क्रिएट करने के लिए है। So your statement 1 is true and second statement is false statement, right? So this is the correct option, which is correct answer option number 3. ठीक है, तो मैंने ये एक्सप्लेनेशन ऑलरेडी आप लोगों को, अ, बता दी है कि कैसे होता है ये चीज, राइट। बाकी आप लोग कन्वर्ट कर सकते हैं। यहाँ पे भी देखिए ये लास्ट में 1 है, so it must be an odd number. You can check it by using the conversion 8421। इसको ऐड कर लो, इसको ऐड कर लो, ये 0 वाला नहीं ऐड करेंगे, इसको ऐड कर लो। So it is your 841। So the answer is your 13, ठीक है ना, 13 which is an odd number. So HTML के बारे में बोला था कि ट्रांसफर के लिए यूज होता है, HTML transfer के लिए यूज नहीं होता। It is a language that is use for describing the web pages. The full form of HTML is your hypertext markup language.
राइट, यहाँ पे टैग्स वगैरह यूज होते हैं सिंटेक्स में जो कि, अ, डॉक्यूमेंट को डिस्क्राइब करने के लिए यूज होते हैं। पूरा इसका एक टैग होता है, यहाँ पे सारी स्टेटमेंट्स होती हैं, राइट, कुछ इस तरह से। HTML documents contain HTML tags and plain text also. So the HTML documents जो क्रिएट हो जाती हैं वो किस लिए यूज होती हैं? These pages, these documents are called as your web pages and collection of web pages are further called as your website, जो कि आपके ब्राउजर पे डिस्प्ले होता है, राइट। तो अगर हम लोग ट्रांसफर की बात करें तो हमारे पास ये प्रोटोकॉल होता है, फाइल ट्रांसफर प्रोटोकॉल, जो कि, अ, कोई भी फाइल्स को इंटरनेट के थ्रू, आप नेटवर्क के थ्रू यहाँ से वहाँ जो है वो ट्रांसफर कर सकते हैं, ठीक है। तो वहाँ पे एफटीपी आना चाहिए था, ना कि एचटीएमएल आना चाहिए था। Fine. So here is the next question. Next question है determine the next term in the following number series, ठीक है। तो यहाँ पे हमारे पास ये दिया गया है, एक सीरीज गिवन है। So it is your 3, 15, 35, 63 and यहाँ से जो है आपको नेक्स्ट जो टर्म है that you have to find out, right. So you can see how to find out. You can first of all you must find out the difference among the numbers, ठीक है। सो 35 माइनस 15, सो कितना डिफरेंस आ रहा है हमारा 20 का। अब इन दोनों में से आप लोग अगर डिफरेंस चेक करेंगे तो डिफरेंस इज 28। अगर मैं फर्दर डिफरेंस यहाँ पे चेकआउट करती हूँ, the difference between 20 and 12 that is your 8, further 28 and 20 is your 8, ठीक है। तो सब में 8 का डिफरेंस आ रहा है, तो आप लोग यहाँ से भी कर सकते हैं इस तरह से 8, ठीक है, 8 के सीक्वेंस में चल सकते हैं। तो यहाँ पे कितना आना चाहिए हमारे पास, 36 आना चाहिए, राइट। अब आप लोग देख लीजिए 63 एंड 36 का ऐड कितना होगा, तो आप लोग बाय ऑप्शन भी जो है ट्राई आउट कर सकते हैं। So the correct answer is your 99, ठीक है, क्योंकि इन दोनों का डिफरेंस क्या आ जाएगा, 36 आ जाएगा, और 36 एंड 28 का डिफरेंस क्या आ जाएगा, 8 आ जाएगा। So it is your one of the method to solve this particular question. Otherwise there are other methods also, उनके थ्रू भी आप लोग जो है वो सॉल्व आउट कर सकते हैं, ठीक है। तो ये था हमारा 10th क्वेश्चन, तो इसका आंसर था ऑप्शन नंबर 3, that is your 99, ठीक है जी। तो ये यहाँ पे एक और एक्सप्लेनेशन दी गई है, इस तरह से भी आप लोग कर सकते हैं। This is the second method to solve this question. अगर आप लोगों को प्रीवियस वाला समझ नहीं आया तो ठीक है, you can take the prime numbers. ये हमारे पास प्राइम नंबर्स होते हैं जैसे कि हमें पता है, राइट, या आप बोल दो। चलिए तो कैसे सॉल्व करेंगे, वन, ये हमने ऑड नंबर्स ले लिए, one three five seven nine eleven, इस तरह से सीक्वेंस आप लोग फॉलो कर लेंगे। अब यहाँ पे देखिए ये थ्री को यहाँ पे मल्टीप्लाई कर लीजिए, इस फाइव को यहाँ पे मल्टीप्लाई कर लेंगे, इस सेवन को मल्टीप्लाई कर लेंगे, इसको यहाँ पे नाइन को मल्टीप्लाई कर लेंगे, नाइन और इस इलेवन को यहाँ पे मल्टीप्लाई कर लेंगे, तो इस तरह से आपकी जो सीक्वेंसिंग है वो बन जाएगी। ये वन को छोड़ करके further again you people are having the same sequence. तो आप लोग यहाँ पे देख लीजिए थ्री फिफ्टीन, ठीक है, थर्टी फाइव हो गया, सिक्सटी थ्री हो गया, नाइनटी नाइन। तो आप लोगों को सीक्वेंस कहाँ तक प्रोवाइडेड थी? यू कैन सी कि आपको सीक्वेंस यहाँ तक प्रोवाइडेड थी, जो आंसर है दैट इज योर नाइन्टी नाइन। तो ये आपका जो है वो करेक्ट आंसर है, ठीक है। तो फर्दर हमारे पास जो सॉल्यूशंस है मैंने सॉल्व कर लिए हैं, बस मैं एक एक करके शॉर्ट वीडियोस जो है अपलोड करती रहूंगी आप लोगों के लिए। If you people are interested for the complete course of paper one for your UGC NET exam and you want to target the December 2023 exam, ठीक है, तो यहाँ पे कॉन्टैक्ट नंबर दिया हुआ है, आप लोग हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, जिसमें पूरा कंप्लीट सिलेबस कवर होगा, लाइव सेशंस होंगी, पीडीएफ मटेरियल आप लोगों को प्रोवाइड किया जाएगा। एक पर्सनल गाइडेंस, जहाँ तक मेरा आइडिया है, एक पर्सनल गाइडेंस की हमेशा ज़रूरत रहती है टू क्लियर द एग्जाम, ठीक है। आप कहीं पे भी सब्सक्रिप्शन ले लेते हैं, there are number of people are joined there, ठीक है, सब लोग वहाँ पे प्रैक्टिस करें। पर्सनल गाइडेंस अगर हमें होती है तो डेफिनेटली वो एग्जाम क्लियर हो जाता है। Then here we will have the proper, uh, doubt sessions also, the practice sessions will be provided to you and the validity is up to your exam, जब तक आपका एग्जाम नहीं कवर हो जाता, ठीक है। तो फर्दर डिटेल आप लोगों के लिए ये है कि मैंने, uh, लाइक whatsapp group वगैरह हमने क्रिएट किया हुआ है, टेलीग्राम ग्रुप वगैरह, तो वहाँ पे डेली बेसिस पे कुछ क्वेश्चन हम लोग RC के, uh, डेटा इंटरप्रिटेशन की प्रैक्टिस कर रहे हैं और लॉजिकल रीजनिंग के क्वेश्चन की भी प्रैक्टिस कर रहे हैं, राइट। एंड फर्दर आप लोगों का मैथ्स आ जाता है, ICT आ जाता है, तो इस तरह के क्वेश्चंस हम लोग वहाँ पे प्रैक्टिस कर रहे हैं। तो आप लोग वो ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, ग्रुप का जो लिंक होगा वो मैं डिस्क्रिप्शन में आपको प्रोवाइड कर दूंगी। And further if you people are having any kind of doubt, तो यहाँ पे मैंने अपना, अ, नंबर डिस्प्ले किया हुआ है, ठीक है। तो ये फर्दर क्वेश्चंस हैं, हम लोग नेक्स्ट सीक्वेंस में जो है इसे रिवाइज करेंगे। आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। You people are having like six months हैं अभी एग्जाम में, ठीक है। सिक्स मंथ्स में आप लोग सोच के देखिए कि बहुत प्रैक्टिस हो जाएगी आप लोगों की, राइट। तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक एंड शेयर करना, ठीक है। And thank you so much. तो आप लोग ग्रुप जो है वो ज्वाइन कर लेना, सो डैट वहाँ पे आपको टाइम टू टाइम सब चीज़ें पता लगती रहे। Thank you.